हलो अव्रीबडी मैं हूँ शिल्पापुंडी अमेरिका के लुइबल सिटी से और अमेरिका की बात करें तो यहाँ पर हालाद बिल्कुल भी ठीक नहीं है 26,000 से जादा केसेज और पिछल 3-4 हफतों में यहां अकड़ा देखने को मिला है और रोज हजारों की संख्या में यहाँ पर न्यू केसेज सामने आ रहे हैं हम शुरुवात में जब यहाँ पर केसेज मिले थे तो हम सोच रहे थे कि अरे अमेरिका में थोड़ना कुछ होगा लेकिन अब जो यहाँ पर हालाद बन रहे हैं हाला कि जिस state में हम रहते हैं कैंटिकी में वहाँ पर करीब 90 cases मिले हैं लेकिन शुरुवात में जब यहाँ पर cases मिले थे उसी समय से यहाँ पर जो लोग हैं उन्होंने अपने आपको isolate करना शुरू कर दिया था और emergency की condition में ही लोग बाहर निकल रहे हैं तो ऐसे हालात यहाँ पर बने हुए हैं लेकिन जो चीज यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा डरा रही है वो यह है कि अमेरिका आप देखिए super power है medically इतना ज़्यादा advanced country है population के मायने में यहाँ पर कम population है इंडियर के comparison decision अब यहाँ पर जो हालात हैं वो डरा रहे हैं और एक तरह से तीन हफ़ते में जो अमेरिकी सरकार है पूरी कोशिश कर रही है निपटने की लेकिन एक तरीके से सारी कोशिश है नाकाम हो रहे हैं क्योंकि बड़ी संख्या में रोज की से सामने आ रहे हैं भगवान ना करें अगर इस तरह के हालात हिंदुस्तान में बनते हैं तो कैसे निपटा जाएगा क्योंकि जिस तरह से मेरी बात हो रही है अपने रिलेटिव से स्चोज वहां पर लगाये जा रही है तो यानि कि भी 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 लोग लाइटी ले रहे हैं वहां पर गौमूंत रपाटी ओउर्गनाइज हो रही है वहां पर कह रहे हैं कि कि अल्ला के भरोस से है, हमें तो अल्ला बचा लेगा, प्रोटेस्ट अभी भी चल रहे हैं, नमाजे अभी भी चल रही हैं, वहाँ पर यग्य हो रहे हैं, करोना से ने पटने के लिए, तो आप मुझे लगता है कि वहाँ पर लोग गंभीरता को बिल्कुल नहीं समझ रहे है कि कितनी बड़ी मुसीबत उनके सर पर खड़ी है, एक तरह की से वार वाली जो सिचुवेशन होती है, आप बिल्कुल युद्ध के मुहाने पर खड़े हुए है, क्योंकि आप समझ लिजिए कि अमेरिका जैसा देश तीन हफतों में पूरी तरीके से धराम है यहाँ पर, आप न्यू यॉक के हालात देख लिजिए, न्यू यॉक जो सेट है, दो करोड के करीब आबादी है वहाँ पर, और साड़े बारा हजार से जादा केसे, और रोज वहाँ पर बड़ी संख्या में वहाँ पर केसे मिल रहे हैं, पूरी कोशिश यहाँ पर अमेरिके सरकार देखने को मिल रहे हैं, तो आप प्लीज गंभीरता को समझिए कि कितनी बड़ी यहाँ पर मुसीबत में आप फसे हुए हैं, और इंडिया जैसी कंट्री जहां पर आप देखिए, गाउं देहातों में शायद लोगों को अभी भी पता नहीं होगा, जो छोटे कजबें हैं तो कितनी बुरे हालात हो जाएंगे, आप हमेशा बात जो इंडिया में हमेशा टसल चलती रहती हैं, दो समझाय के बीच के नहीं हमारा देश है, हमारे पूरवज है, हम कागस नहीं दिखाएंगे, हमारा देश पिये, तो आपको अभी मौका मिला यह दिखाने का कि कितने आप राश्ट भक्त हैं आप अपने देश को बचा सकते हैं please please जो हालात यहांपर बने हैं बड़ी जो Countries Начाना आप देख लीजे इतली देख लीजे USA आप देख लीजे हालात समझेजीए आपको मौका मिलाए प्लीज आपको बस करना है कि आप घरों में रहिए ताकि आप इस बिमारी से बच सकें और जो चेन एक फैली है infection की जो एक से दो दो से चार लगातार बन रही है उस चेन को आपको ब्रेक करना है आप गंभीटा को समझे